Welcome parents. दोस्तों आपके साथ दो फैक्ट्स मैं शेयर कर रहा हूं। पहला, हमारा जो ब्रेन है इसकी लगभग 80% ग्रोथ ये शुरुआत के दो साल में हो जाती है। आपने खुद ने देखा होगा जब बच्चा माँ के पेट से बाहर आता है डिलीवरी के बाद, उसके हेड की साइज ज़्यादा होती है बजाय कि बॉडी के दूसरे जो पार्ट्स हैं। उसका कारण, क्योंकि जब वो माँ के पेट में था तब भी उसकी सबसे ज़्यादा ग्रोथ जो हो रही थी वो उसके सर की हो रही थी, और उसके बाद बाहर आने के बाद भी जो ये शुरू के दो साल हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है ब्रेन की ग्रोथ और उसके development के लिए। फैक्ट नंबर टू, ब्रेन की जो ये ग्रोथ हो रही है या ब्रेन की ग्रोथ के लिए 60% से ज़्यादा जो नीड है वो है Fats की। अब आप समझ सकते हैं कि जो Fats हैं इनका कितना बड़ा रोल है ब्रेन की ग्रोथ के लिए और ब्रेन के development के लिए। आपका ब्रेन जो है यही पूरी बॉडी के ऊपर कंट्रोल रखता है। मैं अपना हाथ हिला रहा हूं, मैं चल रहा हूं, आप जो भी एक्ट कर रहे हैं वहां पर सब चीज़ों के लिए ब्रेन की ज़रूरत है। ब्रेन हर चीज़ पे अपना कंट्रोल करके रख रहा है। ये ब्रेन की जो सेल्स हैं, न्यूरोनल सेल्स, अगर ये हेल्दी हैं तो इनका कंट्रोल पूरी बॉडी के ऊपर अच्छा रहेगा और ये अच्छे से फंक्शन कर पाएंगी। और इनके लिए, इनके जो ये ब्रेन की जो सेल्स हैं, नर्व सेल्स, इनके लिए ज़रूरी Fats. मतलब अगर आपने राइट काइंड ऑफ Fats, सही Fats, गलत Fats नहीं, अगर आपने सही Fats सही समय पर बच्चे के इस क्रूशियल टाइम के अंदर इंक्लूड कर रखे हैं उसकी डाइट में, तो उसकी जो ये नर्व सेल्स हैं ये हेल्दी होंगी और इनका पूरी बॉडी के ऊपर कंट्रोल या फंक्शन अच्छा होगा। इसी तरह से यदि मदर, जब बच्चा पेट में है माँ के और मदर की डाइट एक बहुत अच्छी है, राइट काइंड ऑफ Fats वो ले रही हैं, तो उस समय भी उसका जो बच्चे का जो सर का जो विकास हो रहा है उस पर बहुत अच्छा प्रभाव पड़ेगा। ये Fats क्या कर रहे हैं, जो नर्व सेल्स हैं वो हर सेल के ऊपर एक मेम्ब्रेन होती है। हमारी पूरी बॉडी जो है लगभग हंड्रेड ट्रिलियन सेल्स की बनी हुई है और हर सेल के चारों तरफ एक मेम्ब्रेन होती है। उस मेम्ब्रेन की फॉर्मेशन के लिए ये Fats चाहिए। अगर सेल मेम्ब्रेन अच्छी है तो पूरी की पूरी सेल की हेल्थ अच्छी है। और इसी तरह से जो दिमाग की सेल्स हैं जिन्हें हमने नर्व सेल्स कहा गया है, वो नर्व सेल्स जो होती हैं उनके चारों तरफ, थोड़ा अच्छे से सुनिएगा, इन नर्व सेल्स के चारों तरफ एक फैट की लेयर होती है और जिस नर्व फाइबर के अंदर ये फैट की लेयर जितनी ज़्यादा होगी, जितनी मोटी होगी, जितनी थिक होगी, उस नर्व का कंडक्शन वेलोसिटी उतना ही तेज होगा, मतलब फायरिंग रेट उतनी ज़्यादा होगी। तो यदि ये फैट की लेयर हेल्दी है जिसे हमने माइलिन शीथ कहा है, ये हेल्दी है तो इसकी कंडक्शन वेलोसिटी अच्छी होगी। तो यहाँ पर सबसे ज़रूरी चीज़ जो निकल के आई है वो है राइट काइंड ऑफ Fats. आपको सही, आपको ये पता होना चाहिए कि सही Fats कौन से हैं। अगर आपने गलत Fats दिए हैं तो वो गलत तरीके से प्रभाव दिखाएंगे। अगर आपने सही Fats बच्चे की डाइट में इंक्लूड नहीं कर रखे हैं तो बॉडी क्या करेगी, रिप्लेसमेंट Fats जो हैं उनको यूज करेगी। ये रिप्लेसमेंट Fats जो हैं, ऐसा नहीं है कि काम चलाऊ हो गए, इनका एक नेगेटिव इंपैक्ट आएगा। ये रिप्लेसमेंट Fats का नेगेटिव इंपैक्ट आएगा, हेल्दी नहीं रहेंगी सेल्स। कई रिसर्चेज में ये देखा गया कि जहाँ पर डिप्रेशन की बीमारी है या एडीडी, एडीएचडी जिसे हम कहते हैं attention deficit hyper activity disorders, वहाँ पर भी रिप्लेसमेंट fatty acids जो हैं इनकी मात्रा ज़्यादा देखी गई है। तो कुल मिलाकर के मेरा कहने का मतलब कि आपको पता होना चाहिए कि राइट काइंड ऑफ Fats हमें अपनी डाइट में इंक्लूड करने हैं, अपने बच्चे की जो डाइट है उसमें इंक्लूड करने हैं। ये कौन से हैं? ये दो तरह के हैं। एक है omega three free fats and omega six free fats. इनको हम बोलते हैं essential fatty acids या essential Fats. कहने का मतलब कि हमारी बॉडी जो है वो इन्हें बना नहीं सकती है, ये हमें बाहर डाइट से अपने को लेने होंगे। तो आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सी डाइट है जिसके अंदर कि आपको ये essential fatty acids omega three and omega six जो हैं ये प्रेजेंट है। अगर आपको पता होगा तो आप वो डाइट बच्चे के खाने में इंक्लूड रखेंगे, साथ में आप अपनी डाइट में भी रखेंगे। तो मैं आपको वो फूड आइटम्स बताता हूं, लेकिन उससे पहले इन Fats का एक महत्व और बता देता हूं। देखिए, हम सभी लोग क्या हैं, विजुअल लर्नर्स हैं। हम देखते हैं, सीखते हैं, और ये वाली जो देखना और सीखने का जो पार्ट है, ये आप देखेंगे कि शुरुआत के जो साल हैं वहाँ बहुत ज़्यादा है। बच्चा एक टक देख रहा होता है और वो उस चीज़ की वायरिंग चल रही होती है, उसका सीखने की कैपेबिलिटी चल रही होती है। तो अगर आँख की हेल्थ अच्छी है, आई हेल्थ अच्छी है, तो इसका मतलब ब्रेन की हेल्थ भी ठीक रहेगी, उसकी लर्निंग कैपेबिलिटी बढ़ेगी। और हमारी जो ये आईज़ हैं, इनका जो पर्दा है जिसे रेटिना कहा जाता है, वहाँ पर Fats जो डीएचए हैं, अच्छे Fats जो मैंने अभी आपको बताए, उनकी मात्रा बहुत ज़्यादा है। तो अगर डीएचए डाइट के अंदर हैं, अच्छे Fats डाइट के अंदर हैं, तो आँख की हेल्थ जो है वो भी बढ़िया रहेगी, और आँख की हेल्थ डायरेक्टली रिलेटेड हो गई आपकी लर्निंग कैपेबिलिटीज से। तो इसका मतलब क्योंकि हम विजुअल लर्नर्स हैं, आँख की हेल्थ आपको सही रखनी है, तो अगेन ये एक इंपॉर्टेंस मैंने आपको बता दी है डीएचए की, या आपके पास जो मैंने omega three and omega six fatty acids या omega six and omega three fats की इंपॉर्टेंस। ये किस डाइट के अंदर मिलते हैं उसके कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपको बता देता हूं। देखिए, जो कोल्ड वाटर फिशेज हैं, स्पेशली सालमन है, ट्यूना है, वहाँ प्रेजेंट है।
फ्लैक्स ऑयल या फ्लैक्स सीड्स, मेरा कंप्लीट वीडियो इसके ऊपर है, आप आई बटन को क्लिक करें वो देख सकते हैं। फ्लैक्स ऑयल के अंदर प्रेजेंट है, वॉलनट्स उसमें प्रेजेंट है, कैनोला ऑयल यदि ये डाइट में यूज किया जा रहा है इसमें प्रेजेंट है, सोयाबीन इसमें भी प्रेजेंट है, एंड एग्स के अंदर। तो ये कुछ छोटे एग्जाम्पल्स हैं जो मैंने आपके साथ शेयर करें और मेरी एक रिक्वेस्ट आपसे है, मेरा एक सजेशन है कि आप भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि ओमेगा थ्री एंड ओमेगा सिक्स के लिए आप अपने बच्चे की डाइट में या आप अपनी खुद की डाइट में, इसे प्लीज़ केवल बच्चे तक फोकस मत कीजिएगा। मेरे जो हेल्थ या ये जो न्यूट्रिशन वाले वीडियोज़ हैं ये आपके लिए भी हैं, पेरेंट्स के लिए भी हैं। पेरेंट्स की हेल्थ अच्छी होगी तो बच्चे की हेल्थ ऑटोमेटिकली अच्छी होगी, आपको ज़्यादा एफर्ट्स नहीं करने पड़ेंगे। तो आप अपनी डाइट के अंदर ये जो essential Fats हैं इनके लिए क्या यूज करते हैं, यूज करते भी हैं या इस वीडियो से पहले आपको इनकी इंपॉर्टेंस पता ही नहीं थी, तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि क्या आपको इंपॉर्टेंस पता थी, और पता थी तो आप डाइट के अंदर इसके लिए क्या यूज किया करते थे। एक लास्ट बात और मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, इससे आपको इन्फॉर्मेशन मिली होगी, तो इसे लाइक करें और उसके साथ में जो बेल आइकन है उसे दबा करके ऑल पर क्लिक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि कुछ दिनों से मैं देख रहा हूँ कि मेरे वीडियोस का नोटिफिकेशन नहीं जा पा रहा है। तो अगेन एक बार फिर लास्ट में बता देता हूँ, लाइक करें, बेल आइकन को क्लिक करें एंड ऑल को दबा दीजिए।